हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपना प्यारा YouTube channel Golden Sir पर। दोस्तों, बेहतरीन क्वेश्चनों का संग्रह आपको इस चैनल पर मिलेगा और आप लोग इसे आनंद उठाएं। दोस्तों स्वागत है। आज जो है Class 12 Physics Objective का बेहतरीन क्वेश्चन सब इसमें संग्रहित किया गया है, आप इसे ध्यान से देखें। करीब 20 ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव मिक्स करके बताया गया है, बहुत ही टॉप मोस्ट क्वेश्चन है। दोस्तों अगर आप लोग को इस चैनल पर वीडियो देखना है, पर डे देखना है, तो आप channel subscribe कर लें ताकि आप लोग को वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे और आप लोग वीडियो का आनंद उठा सके। ठीक है दोस्तों, शुरुआत करते हैं। सबसे अस्थायी नाभिक होता है। दोस्तों आपके पास ऑप्शन है 4। सबसे अस्थायी नाभिक किसका होता है? पहला ऑप्शन है आयरन, दूसरा ऑप्शन है हाइड्रोजन, तीसरा ऑप्शन है हीलियम, चौथा ऑप्शन है नाइट्रोजन। दोस्तों सबसे अस्थायी नाभिक जो होता है वो आपको होता है आयरन का। किसका होता है दोस्तों? सबसे अस्थायी नाभिक होता है आयरन का। ठीक है दोस्तों, इसे दिमाग में रखिएगा, सबसे अस्थायी नाभिक होता है आयरन का, यानी लोहा का। ठीक है दोस्तों, इसका सही जवाब आयरन होगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर सेकेंड आते हैं दोस्तों, प्रतिघात का मात्रक क्या होगा? दोस्तों प्रतिघात का मात्रक, पहला ऑप्शन है ओम, दूसरा ऑप्शन महो, तीसरा ऑप्शन ओम प्रति मीटर, चौथा ऑप्शन नन ऑफ these. दोस्तों इसका सही ऑप्शन जो होगा वो होगा प्रतिघात का मात्रक ओम होगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्ड आते हैं, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या होता है? दोस्तों विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या होता है? पहला ऑप्शन है कूलाम मीटर, दूसरा है कूलाम प्रति मीटर, तीसरा है कूलाम प्रति मीटर स्क्वायर, चौथा है नन ऑफ these. तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा कूलाम मीटर। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक होता है कूलाम मीटर। क्वेश्चन नंबर 4 आते हैं दोस्तों, ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट संग्रह कराते हैं ताकि आप लोग को 35 में 35 सही मार्क्स आपको आ सके और आप जो है टॉप कर सके अच्छे रिजल्ट के साथ। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? दोस्तों विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक, यहाँ ऑप्शन दिया गया है न्यूटन प्रति कूलाम, न्यूटन मीटर, वोल्ट और वोल्ट मीटर। तो आप लोग जानते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है न्यूटन प्रति कूलाम, यानी ए नंबर सही ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 5 आते हैं दोस्तों, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का बीमीय सूत्र क्या होता है? दोस्तों विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का बीमीय सूत्र, पहला ऑप्शन है एम एल टी का पावर माइनस टू, आई का पावर माइनस टू, दूसरा ऑप्शन है एम एल टी का पावर माइनस थ्री और आई का पावर माइनस वन, चौथा है एम एल टी का पावर माइनस टू, तीसरा है M L T power minus two और चौथा है एल टी के पावर माइनस टू। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा, आपको जानते हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का विमीय सूत्र होता है एम एल टी के पावर माइनस थ्री और आई पावर माइनस वन, यानी इसका सही जवाब बी होगा। ठीक है दोस्तों, एम एल टी का पावर माइनस थ्री और आई power minus one. Question number छः आते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सदिश राशि है? आपके पास चार ऑप्शन है। निम्नलिखित में कौन सदिश राशि है? पहला ऑप्शन है विद्युत धारिता, दूसरा है विद्युत विभव, तीसरा है कार्य, चौथा है विद्युत ऊर्जा। तो दोस्तों निम्नलिखित में कौन सदिश राशि है, इसमें आपको कंफ्यूजन करने की जरूरत नहीं है। विद्युत धारिता ये भी अदिश राशि है, विद्युत विभव ये भी अदिश राशि, कार्य ये भी अदिश राशि है और विद्युत ऊर्जा ये भी अदिश राशि है। ये चारों आपको अदिश राशि है, आप ध्यान में रखिएगा, इसमें कोई सदिश राशि नहीं है, इसमें कोई सदिश राशि नहीं है। इसका सही जवाब होगा इनमें से कोई सदिश राशि नहीं है, नन ऑफ these होगा। समझे बात? यहाँ पर चेक करने के लिए आप लोग को हम दिए थे कि निम्नलिखित में कौन सदिश राशि है, इसमें सदिश राशि कोई नहीं है दोस्तों। विद्युत धारिता, विद्युत विभव, कार्य, विद्युत ऊर्जा, ये सभी जो है अदिश राशि है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन आते हैं, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है दोस्तों? तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक आप लोग जानते हैं, ये तो सबको याद होगा कि इसका जो है सही सही जो है वो कूलाम होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट आते हैं दोस्तों, जब किसी वस्तु को आवेशित करते हैं तो उसका द्रव्यमान क्या होगा? यदि किसी वस्तु को हम आवेशित करेंगे तो उसका द्रव्यमान क्या होगा? तो आवेशित करने पर चाहे तो इलेक्ट्रॉन चला जाएगा या इलेक्ट्रॉन ग्रहण होगा। तो आवेशित करने पर ये तो नहीं कह रहा है धन आवेशित कर रहे हैं और या और यह भी नहीं कह रहा है ऋण आवेशित कर रहे हैं। जब किसी वस्तु को आवेशित करेंगे तो उसका द्रव्यमान जो है घट भी सकता है या बढ़ भी सकता है, यानी इसका सही जवाब सी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आते दोस्तों, किसी वस्तु पर आवेश की न्यूनतम मात्रा कम नहीं हो सकता है। किसी आवेश पर किसी वस्तु पर सॉरी किसी वस्तु पर आवेश की न्यूनतम मात्रा कम जो नहीं हो सकता है। पहला ऑप्शन है 1.6 गुना 10 के पावर माइनस उन्नीस कूलाम, दूसरा है 1.6 गुना 10 के पावर 10 कूलाम, तीसरा है 1.6 गुना 10 के पावर माइनस बारह कूलाम, चौथा है नन ऑफ these. तो दोस्तों आप लोग को बता देते हैं कि कोई भी आप किसी भी वस्तु पर आवेश का न्यूनतम मात्रा जो है वो इलेक्ट्रॉन का आवेश से कम नहीं हो सकता, यानी इसका सही जवाब होगा 1.6 गुना 10 का पावर माइनस उन्नीस कूलाम। ये ऑप्शन करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टेन आते हैं दोस्तों, डिबाई किसका मात्रक होता है? डिबाई किसका मात्रक होता है? पहला है विद्युत बल का, दूसरा है विद्युत तीव्रता का, तीसरा है विद्युत धारिता का, चौथा है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का। तो दोस्तों इसका सही जवाब है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। डिबाई जो है वो विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक होता है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह आते हैं, विद्युत विभव का मात्रक क्या होता है? दोस्तों विद्युत विभव का मात्रक पहला ऑप्शन है वोल्ट, दूसरा ऑप्शन है वोल्ट मीटर, तीसरा है न्यूटन और चौथा है न्यूटन मीटर। तो इसका सही जवाब होगा वोल्ट। विद्युत विभव का मात्रक क्या होता है दोस्तों? वोल्ट होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह आते हैं, विद्युत विभव का मात्रक वोल्ट किसके बराबर होता है? दोस्तों विद्युत विभव का मात्रक वोल्ट जो है वो किसके बराबर होता है? तो आप लोग को जानकारी के लिए बताते हैं, V बराबर होता है W बाई क्यू। आप लोग तो जानबे करते हैं V बराबर क्या होता है, W by Q. और आप लोग जानते हैं V क्या चीज़ है, विभवांतर, और विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट। यानी एक वोल्ट जो है वह आप कार्य है, कार्य का मात्रक क्या होता है जूल, और आवेश का मात्रक क्या होता है कूलाम। यानी एक वोल्ट जो है एक जूल प्रति कूलाम के बराबर होता है। यानी इसका सही जवाब होगा जूल प्रति कूलाम। वोल्ट जो है वो किसके बराबर होता है, यानी तुल्य होता है जूल प्रति कूलाम के। क्वेश्चन नंबर तेरह आते हैं दोस्तों, विद्युत विभव का ईएसयू मात्रक क्या होता है? दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा है, इसे ध्यान से आप रखिएगा। विद्युत विभव का, सॉरी यहाँ पर विद्युत विभव नहीं होगा दोस्तों, विद्युत आवेश होगा। यहाँ पर टाइपिंग में मिस हो चुका है, सॉरी, विद्युत आवेश होगा दोस्तों। विद्युत आवेश का ईएसयू मात्रक क्या होता है? ठीक है, विद्युत आवेश का ईएसयू मात्रक क्या होता है? पहला ऑप्शन है दो दशमलव नौ नौ गुना दस के पावर नौ कूलाम, दूसरा है वन पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर नौ कूलाम, और दूसरा तीसरा है वन पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर माइनस नाइनटीन कूलाम, चौथा है नन ऑफ this. दोस्तों विद्युत आवेश का ईएसयू मात्रक जो होता है आप लोग को मालूम होना चाहिए कि ये जो होता है एक कूलाम जो होता है वो आपको तीन गुना दस का पावर नाइन ईएसयू के बराबर होता है। एक कूलाम होता है तीन गुना दस पावर नौ ईएसयू का, लेकिन यहाँ एक ईएसयू पूछ रहे हैं कि एक ईएसयू कितना होगा, तो इसका सही जवाब होगा एक बटा तीन गुना दस का पावर माइनस नौ कूलाम। यानी इसका सही जवाब इसमें कोई नहीं है, इसका सही जवाब डी होगा। एक विद्युत आवेश का ईएसयू मात्रा जो होता है यानी एक कूलाम जो होता है वो एक बटा तीन गुना दस के पावर माइनस नौ कूलाम के बराबर होता है। इसमें चारों ऑप्शन में आपको डी ऑप्शन सही होगा। ठीक है, कंफ्यूजन में नहीं रहिएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौदह आते हैं, विभव, किसी विभव मापी की संवेदनशीलता बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए? किसी विभव मापी की संवेदनशीलता बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए? तो विभव मापी की संवेदनशीलता का फॉर्मूला तो एल बटे वी, तार की लंबाई बटे विभवांतर, और V बराबर होता है I R. आप लोग जानते हैं V बराबर क्या होता है I R. अब धारा का मान अगर हम ज़्यादा करेंगे तो इसका संवेदनशीलता क्या होगा, घट अति घट जाएगा, और धारा का मान अगर कम करेंगे तो संवेदनशीलता बढ़ जाएगा। यानी इसका सही जवाब होगा धारा को घटाना चाहिए। किसी भी विभव मापी की संवेदनशीलता बढ़ाने के लिए धारा को घटाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आते हैं दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। किसी संधारित्र की धारिता व्युत्क्रमानुपाती होता है। किसी संधारित धारिता आप लोग जानते हैं सी बराबर फॉर्मूला होता है epsilon naught A by D. ऐसे एप्सिलॉन आर भी होता है, अगर दोनों प्लेट के बीच हवा मान के चलते हैं तो फॉर्मूला तो सी बराबर epsilon naught A by D. तो किसी संधारित धारिता किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है? दोनों प्लेट के बीच के दूरी के। देखिए व्युत्क्रमानुपाती मतलब बटे में कौन है, तो दोनों प्लेट के बीच के दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसका सही जवाब होगा बी नंबर। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सोलह आते हैं, विद्युत द्विध्रुव क्या है? देखिए द्विध्रुव मतलब हुआ जब समान परिमाण परंतु विपरीत प्रकृति के दो बिंदु आवेश एक दूसरे से कुछ दूरी पर स्थित रहता है तो ऐसे निकाय को हम लोग विद्युत द्विध्रुव कहते हैं। देखिए चित्र में आपको विद्युत द्विध्रुव दर्शाया गया है, एक प्लस चार्ज रहेगा, दूसरा माइनस चार्ज रहेगा, और प्लस चार्ज से बल रेखा बाहर निकलता है और माइनस चार्ज पर देखिए इंड हो रहा है। जब समान परिमाण परंतु विपरीत प्रकृति के दो बिंदु आवेश एक दूसरे से कुछ दूरी पर स्थित रहता है तो ऐसे निकाय को हम लोग विद्युत द्विध्रुव कहते हैं। ये भी क्वेश्चन अच्छा है, दिमाग में रखिएगा दोस्तों। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह आते हैं, विद्युत बल रेखा क्या है, इसकी विशेषता लिखो। देखिए विद्युत बल रेखा को समझिए, ये इलेक्ट्रॉन है, देख लीजिए निगेटिव होता है तो बल रेखा सब अंदर आ रहा है, और जो पॉजिटिव होता है उसमें बल रेखा बाहर निकलता है। निगेटिव में बल रेखा अंदर आता है और पॉजिटिव में बल रेखा बाहर निकलता है। तो आप लोग जानते हैं विद्युत क्षेत्र से गुजरने वाली काल्पनिक रेखा को हम लोग विद्युत बल रेखा कहते हैं। इसकी निम्नलिखित विशेषता है, यह धन आवेश से शुरू होकर, सॉरी सॉरी यार, देखिए यह धन आवेश से शुरू होकर ऋण आवेश पर खत्म होता है, और यह कभी एक दूसरे को नहीं काटता, कभी नहीं काटेगा। और यह जहाँ सघन होगा ना, यहाँ वहाँ विद्युत क्षेत्र मजबूत होगा, और जहाँ विरल रहेगा वहाँ विद्युत क्षेत्र कमजोर होगा। विरल मतलब वह दूर दूर रहेगा तो कमजोर हो जाएगा। यह बंद लूप का निर्माण कभी नहीं करेगा। ठीक है, बंद लूप का निर्माण कभी नहीं करता है। आप लोग देखे हैं यहाँ पर अभी आप, आपको हम बताए हैं तो बंद लूप का निर्माण नहीं करता। देखिए प्लस से शुरू हुआ अब माइनस पर खत्म हुआ, कभी माइनस से शुरू होकर प्लस पर खत्म होता है? अगर माइनस से शुरू होकर प्लस पर खत्म हो जाता तो ये बंद लूप का निर्माण करता। ठीक है दोस्तों, तो बंद लूप का निर्माण यह नहीं करता है। ठीक है, यह बंद, बंद लूप का निर्माण नहीं करता है। ठीक, अगला क्वेश्चन है अठारह नंबर, किरचॉफ का बिंदु नियम क्या है? देखिए किरचॉफ का बिंदु नियम के अनुसार किसी बिंदु पर मिलने वाली धारा का जो बीजगणितीय योग होता है वो शून्य होता है। यह नियम आवेश संरक्षण नियम का पालन करता है। ठीक है, देखिए कोई भी बिंदु पर आता है धारा तो आने वाला धारा का कुल योग जो है वो जाने वाले धारा कुल योग के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आते हैं दोस्तों, उन्नीस नंबर क्वेश्चन आइए।
प्रतिरोधकता क्या है, इसका एसआई मात्रक क्या होता है? तो जब तार का लंबाई इकाई हो और अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी इकाई हो तब तार का प्रतिरोध जो है वो प्रतिरोधकता के बराबर होता है दोस्तों। और आप लोग जानते हैं प्रतिरोध निकालने का फॉर्मूला था आर बराबर रो एल बटे ए। जब तार की लंबाई भी इकाई हो, क्षेत्रफल भी, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल भी इकाई हो, तब तार का प्रतिरोध जो है वो प्रतिरोधकता यानी रो के बराबर होता है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 20 आते हैं, किरचॉफ का वोल्टेज नियम। पागल हो गया है, कहते हैं नीचे चल रहे। किरचॉफ का वोल्टेज नियम क्या है? इस नियम के अनुसार किसी बंद परिपथ के प्रत्येक भागों में प्रवाहित होने वाले धारा और प्रतिरोध के गुणनफल का योग जो होता है उस परिपथ में लगे हुए सेल के ईएमएफ के बराबर होता है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, किरचॉफ का वोल्टेज नियम। इस नियम के अनुसार किसी बंद परिपथ के प्रत्येक भागों में प्रवाहित होने वाली धारा और प्रतिरोध के गुणनफल का योग उस परिपथ में लगे हुए सेल के ईएमएफ के बराबर होता है। और यह नियम जो है ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन करता है। ऑब्जेक्टिव अगर पूछ देगा कह दीजिएगा ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन करता है। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही। और अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद।